Hi everyone, welcome to physics galaxy. आज के सेशन में हम लोग CSIR NET 2023 June में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जितने सारे क्वेश्चन फिजिक्स से पूछा गया था उसका डिटेल सॉल्यूशन इस लेक्चर में देख लेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन था कि द हैमिल्टोनियन एक गिवन था टू डायमेंशन हार्मोनिक ऑसिलेटर के लिए, और उसमें बोला गया था कि एक स्पेसिफिक एनर्जी, और उसमें पूछा गया था कि डिजेनरेसी क्या होगा। तो इसमें क्या करना था आपको, ये जो हैमिल्टोनियन था उसको आपको ये एनहार्मोनिक हार्मोनिक ऑसिलेटर था तो उसको आपको क्या करना था, यहाँ पे एनर्जी के फॉर्म लिखना था। जैसे मैंने यहाँ पे आ, लिखा है तो वो देख लीजिए थोड़ा। तो और उसमें आपको एन एक्स और एन वाई में एक रिलेशन आ रहा है, उसमें आपको अरेंज करके बताना था कि कितना होगा। तो इसमें जो कॉम्बिनेशन आ रहा है टोटल वो क्या है कि सेवन। तो इसका जो राइट ऑप्शन है कि सेवन। तो नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है कि पार्टरबेशन से पूछा गया था, आ, वो फर्स्ट ऑर्डर एनर्जी करेक्शन में जो है कि स्पेसिफिक इंटीग्रेशन लगाना था और लिमिट को आप चेंज कर लीजिए। तो इसमें जो रिजल्ट आ रहा है कि eight epsilon under three five, जो ऑप्शन सी में था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि एक डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से जो जहाँ पे A B C and D चार इनपुट गिवन था और इसके रिलेटेड एक आउटपुट भी गिवन है। देखिए कि इसमें आपको बोलना था कि ये जो एक्स है, ये जो एक्स है, ये एक्स का आ, जो गेट होगा वो क्या होगा। ऑप्शन था कि एंड और नैंड नॉर। तो आपको इसमें सॉल्व करने के लिए क्या करना था कि जो आउटपुट ये जो स्पेसिफिक गेट में आ रहा था इसमें आपको क्या करना था कि यूटिलाइज करके एक कार्नो मैप ड्रॉ करना था। तो उसमें से आपको जो रिजल्ट आ रहा है देखिए कि ये एक और गेट आ रहा है, एक्स जो था एक्चुअली एक और गेट, यही ऑप्शन करेक्ट है कि ऑप्शन बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वांटम से पूछा गया था, जो जहाँ पे कुछ डाटा गिवन था कि L square and L Z का वैल्यू, और पूछा गया था कि एल एक्स स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगा। तो ये जो स्पेसिफिक फार्मूला होता है इसका कि एल एक्स स्क्वायर का expectation equal to H cut square under two of L of L plus one minus M square, ये लगाने से ये जो क्वेश्चन में गिवन था ये डाटा उसमें से आप एल एंड एम का वैल्यू मिल रहा है, तो उसमें इसका रिजल्ट जो आ रहा है कि एच कट स्क्वायर। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा कि फोर।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि ग्राउंड स्टेट एनर्जी पूछा गया था और उसमें एक स्पेसिफिक एनर्जी का फॉर्म गिवन था कि E naught equal to N E naught, और उसमें आपको जो है कि एक केस में पोलराइज्ड केस था, एक मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया गया था और एक बार विदाउट मैग्नेटिक फील्ड में कैलकुलेशन करना था। तो उसमें आप विदाउट मैग्नेटिक फील्ड में जो होगा तो इलेक्ट्रॉन्स आर नॉन पोलराइज्ड, तो इसके लिए क्या होगा कि N under two particle arrange होगा। तो ऐसे करके जो रिजल्ट आ रहा है इसमें कि epsilon N under two of N under two plus one, और जब A B not equal to zero होगा तो उसमें क्या आ रहा आएगा कि ए रिजल्ट आ रहा है, ठीक है, actually E epsilon of N of N plus one under two. तो बोला गया था कि डिफरेंस क्या होगा, तो इसलिए del of E equal to E two minus E one करने से जो रिजल्ट आ रहा है वो है क्या कि one under four of N square of E naught, तो जो ऑप्शन फोर में था। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था मैट्रिक्स से, तो एक मैट्रिक्स गिवन था, उसमें बोला गया था कि the characteristic equation given M के फॉर्म में, उसमें जो अल्फ़ा एंड बीटा का जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा। तो इसको करने के लिए जो प्रॉपर्टी होता है कि trace of a matrix that is equal to sum of the diagonal elements and the sum of the minor of the principal diagonal element that is equal to, यहाँ पे जो आ रहा है कि three two one that is six, and जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन होता है कि lambda cube minus of lambda square of trace of the matrix and plus lambda of sum of the minor of the principal diagonal minus of determinant of M, जो मैट्रिक्स है उसका डिटर्मिनेंट। तो ये आप कैलकुलेशन करने से जो रिजल्ट आ रहा है कैले हैमिल्टन थ्योरी में आपको लगाना है कि लैम्डा इक्वल टू एम के रिप्लेस में आ, कर देना है। तो उसमें जो डायरेक्ट रिजल्ट आ रहा है देखिए कि अल्फा एंड बीटा का जो रिजल्ट आ रहा है कि माइनस सिक्स एंड बीटा का वैल्यू सिक्स, तो दैट मीन्स इसका जो रिजल्ट होगा कि ऑप्शन सी। नेक्स्ट जो बोला गया था लैप्लास ट्रांसफॉर्म से, ये जो प्रॉपर्टी होता है लैप्लास ट्रांसफॉर्म उसको लगाने से ये जो रिजल्ट आ रहा है, आपको ये प्रॉपर्टी लगाना था कि L of sine x equal to one under A square plus one, and ये जो और एक प्रॉपर्टी होता है कि L of x to the power n of f x equal to minus one to the power n d n of d s n of f s. तो इसमें कंपेयर करके ये लिखना था और देन क्वेश्चन में जो गिवन था, क्वेश्चन में यहाँ पे जो फंक्शन गिवन था उसमें एस का जो वैल्यू है जनरल फॉर्म से कि यहाँ पे वन था, तो ये लिखने से आपका जो रिजल्ट आ रहा है कि हाफ। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा कि ऑप्शन, ऑप्शन जो है कि ऑप्शन बी।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था, एक एरर से पूछा गया था कि एक डीसी मोटर से कुछ डाटा गिवन था और उसमें आपको बताना था कि डेल ई अंडर ई का वैल्यू क्या होगा। तो इसमें आपको जो चाहिए वो है कि ये जो फार्मूला होता है कि E equal to omega, omega या डब्लू अंडर एप्सिलॉन, तो इसको आपको लगाना था और देन जो एरर का जो फार्मूला होता है उसको लगाना था। और इसमें जो काफ़ी सारे डाटा गिवन था क्वेश्चन में, तो एम का वैल्यू, we का, टी, आई, एच, ये सारे आपको लिख के देखना था कि ये जो एरर है कि एम का जो एरर है डेल एम का वैल्यू क्या था कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये सारे क्वेश्चन में गिवन था। ये सारे पुट करने से जो रिजल्ट आ रहा है zero point zero five three, जो यहाँ पे जो ऑप्शन था ऑप्शन ए पे था, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था कि the dispersion relation of a gas of the non interacting bosons, और यहाँ पे देखिए कि टू डायमेंशन पूछा गया था और एक डिस्पर्सन रिलेशन गिवन था कि E K equal to C of root over mod of K. तो जहाँ पे C is a positive constant बोला गया था एंड यहाँ पे जो बोला गया था कि लो टेम्परेचर केस में स्पेसिफिक हीट का डिपेंडेंसी टेम्परेचर क्या होगा। तो ये जो स्पेसिफिक फार्मूला होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि C V is proportional to T to the power D under S, D जो होता है डायमेंशन एंड एस जो होता है कि के का जो पावर में जो रहता है वही होता है कि एस का वैल्यू, तो पावर ऑफ पी भी बोला जाता है क्योंकि पी इक्वल टू होता है एच कट के, ठीक है। तो इसमें से देखिए कि जो डायमेंशन था ये तो टू डायमेंशन केस में बोला गया था तो D equal to two and इसमें जो डिस्पर्सन रिलेशन था उसमें के का जो ई से रिलेशन है कि के का जो पावर है वो क्या है कि इसका वैल्यू यहाँ पे क्या होगा तो हाफ हो रहा है। तो इसको आप कैलकुलेट करने से जो सी वी का वैल्यू आ रहा है इस proportional to T to the power four, जो ऑप्शन ए पे था। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था एक इलेक्ट्रोस्टैटिक से पूछा गया था कि एक पोटेंशियल गिवन था और एक स्पेसिफिक पॉइंट पे आ, आपको बताना था कि आ, जो क्या होगा इसका पोटेंशियल, और इसमें करने के लिए क्या करना था कि देखिए कि आपको जो पोटेंशियल गिवन था उसमें आपको del V under del theta, del two under del V under del theta two, ऐसे करके आपको ई इलेक्ट्रिक फील्ड निकलना था। देन स्पेसिफिक जो कंडीशन गिवन था उसमें आपको पुट करके जो रिजल्ट आ रहा है देखिए कि जो रिजल्ट आ रहा है ऑप्शन ए पे था, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था कि एक व्हीटस्टोन ब्रिज से पूछा गया था, ये बेसिक कंडीशन जो होता है व्हीटस्टोन ब्रिज से उसके रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, वो भी आप आसानी से कर सकते हो कि इसका जो ऑप्शन होगा वन होगा, क्योंकि ऑप्शन टू एंड थ्री are not possible, so only possibility are that one and four. So यहाँ पे जो कंडीशन है कि देखिए ऑप्शन चॉइस कर सकते हो कि ऑप्शन ए ही पॉसिबल है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था कि एक पॉइंटिंग वेक्टर से, तो इसमें देखिए कि जो इसमें जो रिजल्ट होगा कि एक्स एंड वाई पे सर्कुलरली पोलराइज्ड है और उसमें जो रिजल्ट आएगा कि linearly polarised along the Y direction. Okay, so next electric field का जो डायरेक्शन होगा वाई से एंड मैग्नेटिक फील्ड का जो होगा कि जेड से। बट यहाँ पे पूछा गया था कि जो इसका जो रिजल्ट क्या होगा कि linearly polarised along the Y axis. Next जो क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन एटम से पूछा गया था, स्पेसिफिक एक वेव फंक्शन गिवन था ये radial part of the R two zero, और उसमें बोला गया था the best schematic representation of the probability density for the electron to be the between R and R plus D R. तो इसमें देखिए कि जो चार ऑप्शन था इसमें आपको करना था कि जो नंबर ऑफ नोड्स होता है N minus L minus one, तो उसमें दो ऑप्शन तो ऑलरेडी कैंसिल हो रहा है और यहाँ पे जो होगा कि एन का वैल्यू टू था एंड एल का value zero, so that means N minus L, that means two minus zero minus zero, that means क्या है कि इसमें जो होगा जो नंबर ऑफ नोड्स वो क्या होगा कि इसमें वो कैलकुलेट करने से आ जाएगा, या आप यहाँ से N equal to two L equal to zero से आपको पहले करना था कि जो आर टू जीरो का जो रेडियल पार्ट का जो वेव फंक्शन होता है, जो एक्चुअली फंक्शन का जो ग्राफ होता है ऐसे आएगा। देन आपको क्या करना था कि रिक्वायर्ड बोला गया था प्रोबेबिलिटी कि P R of D R, तो इसमें क्या करना था कि psi mod square of four pi R square D R आएगा। और एक चीज़ यहाँ पे देखिए कि आर स्क्वायर वाला टर्म आएगा और साई ऑफ मॉड स्क्वायर तो आ रहा है, तो दैट मीन्स आर स्क्वायर का जो एक्चुअली ग्राफ होता है उसमें एक R square small R square भी वहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ये जो रिजल्ट आ रहा था एक्चुअली इसमें आप आर आर से ड्रॉ करेंगे तो ऐसे रिजल्ट आ रहा है। और अभी आपको करना था कि R square of R square probability बोला गया था, तो इसलिए ये जो नेगेटिव में जो पीक आ रहा है ये क्या होगा कि पॉजिटिव में आ जाएगा। तो देन इसका जो रिजल्ट आ रहा है कि ऐसे आएगा। तो जो एक्चुअली देखिए कि ऑप्शन ए में ऐसा है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि आ, जो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होता है बायस थ्योरम से पूछा गया था, तो जहाँ पे स्पेसिफिक प्रोबेबिलिटी बोला गया था और उसमें बायस थ्योरम लगाने से आ, जो रिजल्ट आ रहा है कि फोर हंड्रेड सेवन, ये जो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होता है उसमें से पूछा गया था।
नेक्स्ट जो है कि मैकेनिक्स से पूछा गया था, जो है कि केपलर्स लॉ से, और उसमें आपको बोला गया था कि the difference in time spend the earth in the two half is closer to, तो इसमें दो आ, जो केस हो रहा है तो उसमें डिफरेंस क्या आएगा। तो इसको करने के लिए आपको पहले क्या करना था कि एक आ, ये जो इलिप्टिकल पाथ होता है ऐसे ड्रॉ करके देखिए कि ये जो स्पेसिफिक जो डिफरेंस आ रहा है कि इस ट्रायंगल के लिए इसको एरिया जो कैलकुलेट करना था, यही डिफरेंस है दोनों केस में। तो ये कैलकुलेट करने से आपका जो रिजल्ट है वो मिल जाएगा, क्योंकि पाई ए बी जो टोटल इलिप्स का जो एरिया होता है वो 365 डेज लगता है। तो अभी ये जो स्पेसिफिक डिफरेंस आ रहा है दो केस में, ये जो ए बी सी ट्रायंगल के लिए, तो इसके लिए जो एरिया आएगा उसके लिए क्या होगा कि 3.9 डेज। तो वही पूछा गया था कि the difference in time spent कितना होगा कि 3.9 डेज, जो ऑप्शन ए में था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि देखिए यहाँ पे भी बोला गया था कि पॉइंटिंग वेक्टर क्या होगा। तो इसके लिए क्या करना था कि आपको जो कुछ डाटा गिवन था, बट इसमें एक चीज़ ध्यान में रखिए कि यहाँ पे जो करंट डेंसिटी ही है तो वो क्वेश्चन में आई से डिफाइन किया गया था, तो इसलिए आप एक अलग जो पैरामीटर यूज़ करें कि आई प्राइम है, ठीक है, तो उसको करंट से डिफाइन करें, नहीं तो यहाँ पे करंट डेंसिटी को आई से डिफाइन किया गया था, तो ऐसे करके जे को आई से डिफाइन किया गया था। ये बेसिक जो प्रॉपर्टी होता है इसको लगा दीजिए, और पॉइंटिंग वेक्टर जो होता है one under mu naught of E cross B, इसको लगाने से कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट है कि minus of I square of R under two sigma of rho cap, जो एक्चुअली ऑप्शन स्पेसिफिक बी पे था, ठीक है। तो ये रिजल्ट इसका जो करेक्ट होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें क्या करना था कि एक एक स्पेसिफिक कोऑर्डिनेट बोला गया था, पोलर कोऑर्डिनेट, तो और उसमें कुछ कंडीशन गिवन था और स्पेसिफिक ऑप्शन जो था उसको आपको यूटिलाइज करके बताना था कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो पहले क्या है कि जो रेड पोलर कोऑर्डिनेट में जो रेडियल पार्ट होता है वेलोसिटी का एंड द एक्सेलरेशन होता है वेलोसिटी का, एक्सेलरेशन का जो रेडियल पार्ट होता भी होता है वो उसको लिखना है। देन इसको जो क्वेश्चन में गिवन था उससे रिलेट करके एक कंडीशन आ रहा है जो है कि जो है कि ऐसे, ठीक है। और देखिए कि इसमें जो है कि beta specific omega then this, इस ऑप्शन को लगाना था इस रिजल्ट आने से, तो ऑप्शन जो है कि जो फोर्थ ऑप्शन है वो जो वहाँ पे जो बोला जा रहा है इसके लिए ये करेक्ट है, ठीक है।
नेक्स्ट हैमिल्टोनियन बोला गया था और उसमें कैलकुलेट करने बोला गया था कि लैग्रेंजियन क्या होगा। तो ये बहुत आसान है कि Hamiltonian equal to summation over P K Q K dot minus of L, और यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट था Q one Q two and the generalised momentum are the P one P two. तो उसमें से आप हैमिल्टोनियन कैनोनिकल इक्वेशन यूज करने से Q one dot Q two dot आ रहा है। और ये पता है कि लैग्रेंजियन जो होता है कि generalised coordinate, generalised velocity and time, तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट जो है कि फर्मी एनर्जी पूछा गया था three by two spin and half spin के लिए। तो एक्चुअली इसमें अरेंज करने से ये रिजल्ट आ रहा है। फर्मी एनर्जी का मतलब होता है कि सबसे ज़्यादा जो एक्साइटेड स्टेट है उसमें जितने इलेक्ट्रॉन या जितने पार्टिकल रहता है वो जो टोटल एनर्जी डिफाइन करता है उसको फर्मी एनर्जी बोला जाता है। तो इस केस में जो हाफ स्पिन के लिए ये रिजल्ट आ रहा है and three by two spin के लिए ये रिजल्ट आ रहा है। इसका रेशियो पूछा गया था, तो इसमें करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि वन अंडर फोर, जो ऑप्शन सेकंड पे था। नेक्स्ट जो है कि लोकस ऑफ द कर्व बोला गया था एंड जो पूछा गया था the value of the X naught and Y naught. तो इसमें देखिए कि इमेजिनरी वाला पार्ट बोला गया था और कॉम्प्लेक्स में जेड इक्वल टू क्या होता है कि एक्स प्लस आई वाई, ये सॉल्व करने से ये रिजल्ट आ रहा है। बट आपको जो लेना है कि ओनली इमेजिनरी पार्ट, इसमें से आपको देखिए कि X naught and Y naught का वैल्यू आ रहा है, एक इक्वेशन आ रहा है और इसमें ये जो इक्वेशन है कि ये सर्कल का इक्वेशन है और यहाँ पे जो होता है कि एक्स माइनस एक्स नॉट का square plus Y minus Y naught का square equal to R square. तो ये कंपेयर करने से X naught and Y naught का वैल्यू आ रहा है एंड are का भी वैल्यू आ रहा है। जहाँ पे देखिए कि यहाँ पे one and half and R का वैल्यू, रेडियस का वैल्यू जो है कि सर्कल का हाफ। तो ऐसे करके जो ऑप्शन यहाँ पे था तो ऑप्शन ए जो है ये करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए कि एक कांस्टेंट इक्वेशन पूछा गया था एक सिस्टम के लिए, जहाँ पे बोला गया था एक वन डायमेंशनल रिजिड रॉड है और जो क्या है कि move to the inside of the sphere, और ये जो मूव कर रहा है उसी टाइम ये दोनों साइड पे टच कर रहा है। तो इसलिए क्या होगा इस सिस्टम में जो कांस्टेंट इक्वेशन होगा वो कितना होगा। तो देखिए ये रॉड का जो लेंथ है ये तो फिक्स्ड है, तो इसलिए एक आएगा। और क्या है कि ये जो सेंटर है इसमें से दो रेडियस आएगा, तो इसमें भी दो इक्वेशन आएगा, ठीक है। तो टोटल जो यहाँ पे थ्री कांस्टेंट इक्वेशन आएगा, ठीक है, क्योंकि एक ए रेडियस के लिए और एक रेडियस के लिए एंड ये जो है कि रॉड का लेंथ के लिए, ठीक है। तो टोटल थ्री कांस्टेंट इक्वेशन आएगा।
नेक्स्ट जो है कि आ, बोला गया था इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा, ईएमएफ बोला गया था क्यू का वैल्यू क्या होगा। तो इसमें क्या करना था कि जो स्पेसिफिक जो फॉर्मूला होता है ई एफ ई एम एफ के लिए, तो वो लगाना था और आई का वैल्यू यहाँ से आ रहा है, तो देन डेल क्यू का वैल्यू आ जाएगा। तो उसमें आप आ, जो एंगल गिवन था वो सारे करने से जो रिजल्ट आ रहा है two N B pi square under R, जो ऑप्शन डी में था। नेक्स्ट जो है कि ऑप एम्प से एक क्वेश्चन आया था इस पर, तो ये भी आसान था। तो क्या है कि इनपुट जो वोल्टेज वो गिवन था कि V naught sine omega T, V R M S one volt, V naught का वैल्यू होता है root under two of V R M S, तो इसमें से आपको वी आउट आ रहा है। देन एफ गिवन था, वी नॉट का वैल्यू uh, जो है कि एक डायोड था जो है zero point seven volt practical diode के लिए होता है, और जो ये है कि कंडीशन, uh, तो इसमें से आप लगाएंगे तो क्या आ रहा है कि वी नॉट का वैल्यू ये आ रहा है जो है कि जीरो पॉइंट सेवन से बहुत ही कम है, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन थ्री, तो क्या होगा कि ज़ीरो आएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो है कि एंगुलर मोमेंटम से एक क्वेश्चन पूछा गया था, बट इसमें क्या है देखिए कि जो एंगुलर मोमेंटम जो होता है कि I of omega and omega given था, और इसमें पहले आपको लिखना था कि एंगुलर मोमेंटम का रिजल्ट के लिए जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है उसको लिखना था, और देन ओमेगा का जो वैल्यू गिवन था ये सारे यहाँ से लिखने से जो आ रहा है देखिए, and moment of inertia specific I X X I Y Y and I Z Z जो आता है ये रिजल्ट नोन वैल्यू है, ये सारे लिख के आपको ये कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि एल का वैल्यू ए आ रहा है। बट आपको बोला गया था कि एंगुलर मोमेंटम का वैल्यू नहीं पूछा गया था, जस्ट पूछा गया था कि इसका डायरेक्शन क्या होगा। तो एक ही ऑप्शन ऐसा है कि J cap plus two K cap, तो वो भी देख लेते हैं कि ऑप्शन ए ऑप्शन थ्री में था, ठीक है। नेक्स्ट जो है एक स्पेसिफिक हीट से क्वेश्चन स्टैटिस्टिकल से पूछा गया था। तो क्या है देखिए कि क्वेश्चन में बोला गया था two energy level zero and epsilon, जहाँ पे बोला गया था जीरो जो एनर्जी लेवल है वो non degenerate, but epsilon energy level जो है कि डबल डिजेनरेट। तो यहाँ पे N non interacting distinguishable particle given था और बोला गया था लार्ज नंबर ये है एंड द एंट्रोपी एक्सप्रेशन इस सिस्टम में जो होगा वो गिवन था। और यहाँ पे देखिए कि एक्स एक गिवन था, इस एक्स को फाइंड आउट करना था। तो इसके लिए क्या करना था आपको टोटल एनर्जी जो होगा कि zero of N plus epsilon of N, तो ऐसे करके स्मॉल एन जो आ रहा है कि U under epsilon, then the microstate जो होता है पॉसिबल माइक्रोस्टेट, ये फॉर्मूला लगाने से आ जाएगा। एंड द स्पेसिफिक जो एंट्रोपी एंड माइक्रोस्टेट का जो इम्पोर्टेंट फार्मूला होता है कि S equal to K B L N omega, ये सारे करके कैलकुलेशन करने से एंड यहाँ पे जो लगाना था कि स्टार्लिंग अप्रोक्सीमेशन लगाना था, क्योंकि एन जो बोला गया था कि लार्ज, तो इसलिए स्टार्लिंग अप्रोक्सीमेशन लगाने से इसका सिंप्लीफाई करने से जो एक्सप्रेशन आ रहा है तो ऐसे आ रहा है, ठीक है। और क्वेश्चन में एक एक्सप्रेशन गिवन था इस जो एंट्रोपी का, तो ये कंपेयर करने से जो ए जो एक्स है, ठीक है, तो इसका वैल्यू क्या होगा कि minus of U under epsilon L N of U under two epsilon. Next next question देखिए कि ये बेसल फंक्शन से पूछा गया था, ये स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होता है तो ये आसानी से आ रहा है, तो इसका जो रिजल्ट होगा कि माइनस ऑप्शन फोर, ठीक है, minus x to the power minus n J of n plus one. Next जो क्वेश्चन पूछा गया था एक थर्मोडायनेमिक्स से, तो क्वेश्चन में देखिए कि एक ये जो फार्मूला होता है इसको लगाना था, देन क्यू जो होता है लेटेंट हीट से एम एल से डिफाइन किया जाता है, इसको कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है एक्चुअली देखिए कांस्टेंट इसको कंसिडर करिए इस कैलकुलेशन जो आ रहा है इसमें, और एल स्क्वायर इक्वल टू आ रहा है L naught square of T. तो ऐसे पूछा गया था कि एल का वैल्यू टी से कैसे होगा relation T to the power half. जो ऑप्शन देखिए कि यहाँ पे प्रेजेंट बोला गया था कि L T equal to L naught of T to the power of alpha, ऐसा कुछ, तो ये अल्फा का वैल्यू क्या होगा यही पूछा गया था, तो अल्फा का वैल्यू होगा हाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था कि यहाँ पे जो है कि जीमान इफेक्ट से पूछा गया था, बट यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे ये जो है कि ट्रांजिशन वन डी टू से वन पी वन, तो जब सिंगल टू सिंगल स्टेट होता है तो उसी के लिए जो जीमान इफेक्ट होता है वो है कि नॉर्मल जीमान इफेक्ट। तो नॉर्मल जीमान इफेक्ट में जो कंडीशन होता है कि सिलेक्शन जो कंडीशन होता है कि delta M L equal to zero plus minus one, तो ये लगाने से टोटल आ, कितना ट्रांजिशन हो रहा है वो तो आ जाएगा। बट इसमें एक चीज़ देखिए कि यहाँ पे बोला गया था कि स्पेक्ट्रल लाइन कितना आएगा, तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा कि थ्री होगा, क्योंकि यहाँ पे डेल्टा एम एल का वैल्यू ज़ीरो प्लस माइनस वन ऐसे तीन आएगा, जहाँ पे एक्चुअली तो आ रहा है कि नाइन ट्रांजिशन, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन ट्रांजिशन आ रहा है, बट इसमें से थ्री थ्री करके एक एक स्पेसिफिक डेल्टा एम एल के लिए आएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था देखिए कि स्पेक्ट्रल लाइन कितना आएगा, तो ट्रांजिशन नहीं पूछा गया था, तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा थ्री राइट ऑप्शन होगा। ट्रांजिशन पूछा जाता तो इसमें रिजल्ट नाइन होता, बट लाइन पूछा गया है तो इसलिए अलाउड जो लाइन होगा वो थ्री होगा।
तो नेक्स्ट देखिए कि रिलेटिविटी से जो क्वेश्चन पूछा गया था, एक स्पेसिफिक जो फॉर्मूला होता है कि rho Z prime equal to rho Z minus of V under C square of J Z root under of one minus V square under C square. तो वी अंडर सी को लिख सकते हैं बीटा रिलेटिविस्टिक फैक्टर, और इसमें जो रो जेड था वो गिवन था कि जीरो। तो ये कैलकुलेशन करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि I beta pi square C और root under one minus beta square, जो एक्चुअली ऑप्शन ए पे था, ठीक है, जो है कि ऑप्शन ए पे था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, ये स्कैटरिंग पार्ट से पूछा गया था क्वांटम मैकेनिक्स से। तो इसमें क्या है कि एक्चुअली जैसे पूछा जाता है वैसे ये इस बार नहीं पूछा गया है। एक्चुअली जो बेसिक फार्मूला होता है उससे आगे से जो डेरिवेशन होता है उसमें से पूछा गया था, ठीक है। तो क्या है कि आप लोग जैसे क्या है कि रिजल्ट को यूज़ करते हो, इसमें क्या है कि उस रिजल्ट से पहले क्या होता है उसको पूछा गया था। तो आपको बनाना था कि कैसे इसको रिप्रेजेंट करना था। तो जो स्कैटरिंग फैक्टर होता है एफ एफ इक्वल टू, यहाँ पे जो ऑप्टिकल थ्योरम होता है उसको लगाना था। तो ये लगाने से इसमें एफ का वैल्यू आ रहा है। देन क्या है कि स्कैटरिंग क्रॉस सेक्शन जो होता है कि D sigma under D omega, वो क्या होता है कि mod of F square. F square का मतलब है कि F of F star complex conjugate करिए तो इसमें रिजल्ट ये आ रहा है। और देन इसको सॉल्व करने से जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है वो क्या है कि ऐसे रिजल्ट आ रहा है। और स्पेसिफिक देखिए कि क्वेश्चन में ये delta zero and delta one का वैल्यू गिवन था, तो ये सारे पुट करने से जो ग्राफ आएगा तो क्या है कि F of mod square of theta का ग्राफ ये क्या होगा, ये एक्चुअली डीके होगा। तो ये ऑप्शन देखिए क्या होगा इसका रिजल्ट। तो एक ही ऑप्शन ऐसे था कि ऑप्शन बी था, ठीक है। बट इसमें एक चीज़ ध्यान में रखिए कि आप लोग आ, क्या कर आ, पहले क्वेश्चन कैसे पूछा जाता था कि ये एक्चुअली लगाना था, बट इसमें इस बार यहाँ से करना था, ठीक है। और ये फार्मूला आपको स्पेसिफिक क्वेश्चन में जैसे था इसके रिलेटेड आपको ये वैल्यू पुट करके डिफाइन करना था। और देन डेल्टा नॉट और डेल्टा वन का वैल्यू तो गिवन था, इसमें रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्या था कि एक बाइनम एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन पूछा गया था, और ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन था। जस्ट आपको क्या करना था, एक्सपेक्टेशन वैल्यू का जो फार्मूला होता है वही लगाना था, और इसमें लिमिट जो करना था कि minus infinite to plus infinite. तो देखिए कि इसमें आपको कैलकुलेट करने से जो फाइनल रिजल्ट आ रहा है, ठीक है, तो ये आपको कंपेयर करना था कि इसमें से क्या actually sorry this is ये जो रिज़ल्ट आ रहा है तो ऐसे रिज़ल्ट आ रहा है जो एक्चुअली ऑप्शन में था, जो है कि देखिए इसमें एक स्पेसिफिक स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन जो होता है उसको लगाना था। देन ये जो रिज़ल्ट आ रहा है, ये जो minus one mu square under two sigma square और यहाँ पे भी एक ऐसा टर्म आ रहा है तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा तो देन ये दो टर्म बच रहा है। तो जिसका रिज़ल्ट है कि e to the power of sigma square under two plus mu जो ऑप्शन ए में था, ठीक है। सिर्फ आपको क्या करना था कि जो expectation value of e to the power y calculate करना था, तो ये क्या होगा कि अभी जो फंक्शन है वो यही है, ठीक है। फंक्शन को लिखना था और डी आई से इंटीग्रेट करना था और limit minus infinite to plus infinite. Next जो है कि बाई सेक्शन मेथड, इसमें तो आपको इटरेशन कैलकुलेट करना था, तो तीन या चार इटरेशन कैलकुलेट करने से रिजल्ट आ जाता है, तो इसमें भी रिजल्ट आ रहा है देखिए, तो जो है कि इलेवन अंडर एट। तो यहाँ पे फर्स्ट इटरेशन जो लाइज कर रहा है कि एक्स वन एंड ए के अंदर, then x two then x three, तो एक्स टू एंड बी के अंदर जो है कि एक्स थ्री इटरेशन आ रहा है, तो जिसमें रिजल्ट इलेवन अंडर एट। तो देखिए ऑप्शन में जो है कि इलेवन अंडर एट जो था कि थ्री से था, ये एक्चुअली न्यूमेरिकल मेथड से पूछा गया था। नेक्स्ट जो है कि स्मॉल ऑसिलेशन से पूछा गया था कि एक सिस्टम है तो इसमें टू आइडेंटिकल मास है, आ, मास है और इसमें जो स्प्रिंग कांस्टेंट है वो भी इक्वल है कि एक दो ही के है, और इसमें बोला गया था कि the ratio of the normal mode of frequency. तो इसको करने के लिए क्या करना था कि आ, पहले kinetic energy of the system and potential energy of the system, then matrix form में इसको लिखना था कि टी को एंड we को, देन द कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो होता है कि mod of v minus omega square t equal to zero, इसमें कैलकुलेट करने से तो जो रिजल्ट आ रहा है कि प्लस माइनस ओके ऐसे दो टर्म आ रहा है, तो इसको रेशियो करने से आ, जो रिजल्ट आएगा कि root under of three plus root under five और नीचे में root under of three minus of root under of five, जो है कि ऑप्शन ए पे था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जो है कि डिराक डेल्टा फंक्शन से पूछा गया था, जो स्पेसिफिक डिराक डेल्टा फंक्शन का जो प्रॉपर्टी होता है, तो ए लगाने से कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि थ्री, जो ऑप्शन ए पे था। नेक्स्ट जो है कि रैंडम वॉल प्रॉब्लम, इस क्वेश्चन में थोड़ा मेरा जो रिजल्ट है वो डिफरेंट आ रहा है, तो इसलिए इसका जो राइट ऑप्शन है eleven under sixty four official answer key पे गिवन है, बट ये नेक्स्ट सेशन में हम लोग डिस्कस कर लेंगे इसके सॉल्यूशन सही से आ जाए तो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि आ, वो क्या है कि एनर्जी कुछ गिवन था और बोला गया था कि कौन सा न्यूक्लियस के लिए होगा, ये रोटेशनल रोटेशनल स्पेक्ट्रम के लिए होगा फॉर द डिफॉर्म्ड न्यूक्लियस के लिए, ठीक है। इसका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट जो था देखिए ये बहुत एक आ, अच्छे क्वेश्चन पूछा गया था स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स से, जो है कि आ, बोला गया था कि स्पेसिफिक कुछ एक्चुअली डिजेनरेट जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होता है उसके लिए आ, उसमें से पूछा गया था। तो क्या है कि जो डेंसिटी ऑफ स्टेट होता है G P D P momentum range में V under H cube of four pi P square of D P, इसको लगाना था एंड जो टोटल एनर्जी को कैलकुलेट करना था देन और काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्म होता है कि P square equal to two M T, ऐसे करके आपको लिखना था और देन इसको टी के फॉर्म में लिखना था, जो मोमेंटम से टी के फॉर्म में लिखना था, जो टी है कि काइनेटिक एनर्जी। एंड यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखना था कि जैसे ऑप्शन था उसमें गलत हो सकता था कि considering the spin degeneracy for the electron के लिए, जो है कि स्पिन डिजेनरेसी जो होता है इलेक्ट्रॉन के लिए टू आता है, क्योंकि जो ओरिएंटेशन होता है प्लस हाफ माइनस हाफ, तो इसलिए यहाँ पे जो रिजल्ट एक्चुअली आ रहा है उसमें दो टू एक मल्टीप्लाई होगा, तो जो टू पाई वी आ रहा था वो क्या होगा कि फोर पाई वी, तो ये रिजल्ट आ गया टी के फॉर्म में। देन जो होता है कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो होता है कि integration of G P D P of F of E, ये जो है कि डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, और ये जो है कि मोमेंटम के फॉर्म में डेंसिटी ऑफ स्टेट, ठीक है। और यहाँ पे रो जो है कि एन ऑफ ई, एन जो है नंबर डेंसिटी, तो that means small N equal to आप यहाँ पे एन अंडर वी से लिख सकते हो, क्योंकि एन जो है number of particles and V जो है वॉल्यूम, पर यूनिट वॉल्यूम में number of particles that is equal to number density. तो ये सारे यहाँ से लिखने से जो रिजल्ट आ रहा है तो ऐसे फॉर्म आ रहा है, और इसमें जो लिमिट रखना था कि जीरो से E V E F minus of V. तो देखिए कि यहाँ पे जो भी ये जो भी है एक्चुअली ये क्या है कि पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, और ये जो है कि फर्मी एनर्जी, तो ये इक्वल टू क्या है कि काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। तो इस लिमिट को ले रखना था और देन जो क्वेश्चन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो है कि यहाँ पे जो फर्मी एनर्जी का वैल्यू है कि ज़ीरो, तो देन क्या होगा कि ये जो रिजल्ट आ रहा है इंटीग्रेशन करने से लिमिट ये लगाने से जो रिजल्ट ए आ रहा है, बट ये फर्मी एनर्जी जो है कि यहाँ पे ज़ीरो आएगा, तो इसलिए क्या होगा कि जो डेंसिटी आएगा रो एक्चुअली जो होगा कि ए टर्म आ रहा है, आ, तो ये जो है ऑप्शन देखिए कि ऑप्शन ए पे था, ठीक है, E under three pi square H cut square of two M E V of R of three under two, जो ऑप्शन ए में था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कैनोनिकल ट्रांसफॉर्मेशन से पूछा गया था। कैनोनिकल होने के लिए क्या होता है कि Poisson bracket equal to one, condition of the canonical X P of X P that is equal to one, a capital X and capital P and the small X small P that is the coordinate. तो और पॉइसन ब्रैकेट जो होता है एक्सपेंड करने से ए आता है तो इक्वल टू वन। सो इसमें आप कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है actually one plus two alpha beta equal to zero.
नेक्स्ट जो क्वेश्चन था एक सॉलिड से पूछा गया था। तो देखिए क्या था कि एक N X N Y N Z जो है कि कोऑर्डिनेट्स था और इसमें बोला गया था, दो केस बोला गया था, एक ए क्रिस्टल के लिए जो है कि N X plus N Y plus N Z का वैल्यू इवन होगा, इवन ऑड इंटीजर होगा। तो ये कंडीशन जो है ये एक्चुअली एफ सी सी के लिए आता है और N X plus N Y plus N Z का वैल्यू इवन इंटीजर आता है F C C and B C C के लिए। बट इसमें क्या है, बोला गया है कि जो ए क्रिस्टल है वो क्या होगा ना, ए क्रिस्टल तो एफ सी सी होगा एंड बी क्रिस्टल जो है कि B C C and F C C दोनों हो सकता है। बट यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन में जो ऑप्शन गिवन था इसमें एक ऑप्शन था कि ए ऑप्शन ए क्रिस्टल जो है एफ सी सी होगा एंड बी क्रिस्टल जो है बी सी सी होगा। बट बी क्रिस्टल सिर्फ बी सी सी होगा ऐसे नहीं है, ए क्रिस्टल एफ सी सी होगा बट बी क्रिस्टल बी सी सी भी हो सकता है, एफ सी सी भी हो सकता है। तो इसलिए फोर्थ जो ऑप्शन है ये आ, क्या है कि ये करेक्ट नहीं है, ठीक है। बट देखिए कि दोनों का जो पॉसिबिलिटी है एफ सी सी हो सकता है, ए तो स्पेसिफिक एफ सी सी है, बी एफ सी सी भी हो सकता है, बी सी सी भी हो सकता है। तो इसलिए चार जो ऑप्शन है इसमें से ऑप्शन टू जो है वो मोर करेक्ट है, ठीक है, कि बोथ एफ सी सी यही पॉसिबिलिटी है। और फोर्थ ऑप्शन लगाने से ए क्रिस्टल तो एफ सी सी है, ठीक है, बट बी क्रिस्टल जो है बी सी सी, ये बी सी सी भी है एफ सी सी भी है, तो इसमें आ, इसलिए इसका result option two more correct होगा, ठीक है। आ, क्योंकि जो सेकंड क्रिस्टल था वो बी सी सी भी है एफ सी सी भी है, तो इसलिए इसका राइट ऑप्शन जो होगा ऑप्शन टू, ठीक है। ये ऑप्शन आपको चेक करना था, उसमें से आपको आ, इसका जो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन टू है वो आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी नहीं होगा या ऑप्शन फोर जो है वो नहीं होगा, ये मोर करेक्ट नहीं है क्योंकि जो सेकंड क्रिस्टल है वो बीसीसी भी हो सकता है एफसीसी भी हो सकता है, बट जो सेकंड ऑप्शन है देखिए कि बोथ एफसीसी ये अलाउड है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो है कि स्पेसिफिक कुछ कंडीशन गिवन था और इसमें आपको एरेनफेस्ट थ्योरम जो होता है उसको लगाना था। तो देन जो बाउंड्री कंडीशन है उसको लगाने से जो स्पेसिफिक ए का एक्सपेक्टेशन वैल्यू पूछा गया था इसका जो रिजल्ट आ रहा है कि sine of high hyperbolic of omega T, ठीक है, जो ऑप्शन बी पे था या सेकंड पे गिवन था, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए कि यहाँ पे इस क्वेश्चन में भी थोड़ा डाउट आ रहा है, आ, मतलब ये भी कंट्रोवर्सी हो रहा है इस क्वेश्चन में भी कि ये जो फर्मी वेलोसिटी गिवन था ए क्यू कंट्रीब्यूशन में नहीं यूज किया गया है। जो ऑफिशियल आंसर की पे जो रिजल्ट दिखा रहा है कि E F is proportional to N to the power one under three. तो एक्चुअली क्या है कि ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है CSIR NET exam में। तो इसमें जो ये जो फर्मी वेलोसिटी है ये क्या है कि एक कांस्टेंट की तरफ बिहेव कर रहा है आ, कि स्पेसिफिक फर्मी एनर्जी पे। और यहाँ पे इसलिए कि ये वी एफ को कंट्रीब्यूशन नहीं लेना है, सिर्फ आपको देखना था कि डिस्पर्शन रिलेशन जो है कि ई के वर्सेस के पे जो के का जो पावर है उसमें क्या है कि वन था, तो इसमें से आपको लगाना था कि जो नंबर डेंसिटी से फर्मी एनर्जी का जो फॉर्म होता है कि E F is proportional to N to the power S under D, तो एस जो है कि वन एंड डी जो था आ, कोई भी डायमेंशन गिवन नहीं, sorry this is three dimension बोला गया था, तो इसलिए डायमेंशन जो है थ्री लगाना था कि वन अंडर थ्री। तो इसलिए इसका रिजल्ट जो होगा कि E F is proportional to N to the power one third. But यहाँ पे वी एफ जो है यहाँ पे नहीं लेना है, V F is a constant as like a constant, okay. तो ठीक है, तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि ऑप्शन ए, और वी एफ को कांस्टेंट नहीं लेंगे तो इसका रिजल्ट आ जाएगा कि टू अंडर थ्री। नेक्स्ट जो है कि एक डायोड से क्वेश्चन पूछा गया था, डायोड एंड कैपेसिटर से, जो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स होता है एनालॉग से, वहाँ पे पूछा गया था। जस्ट आपको देखना था कि ये जो इनपुट सिग्नल था उसमें से आपको कैलकुलेट करना था, और ये जो कैलकुलेशन करने का तरीका होता है कि positive half cycle negative half cycle ऐसे करके कैलकुलेट करना होता है। बट इसमें क्या करना था कि पहले नेगेटिव हाफ साइकिल को कंसिडर करें, तो उसमें से आपको ये जो डायोड है यहाँ पे ये सारे ये सिंप्लीफाई करने से क्या है होगा कि यहाँ पे जो चार डायोड था और उसमें चार कैपेसिटर लगाया था, तो इसमें दो डायोड क्या होगा कि नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए फॉरवर्ड बायस में रहेगा और नेक्स्ट और दो diode D two and D four क्या होगा कि रिवर्स बायस। इसमें आपको क्या करना था, इसमें के वी एल लगाना था, तो देन जो रिजल्ट ऐसे करके negative half cycle and positive half cycle ऐसे कर करके कैलकुलेशन करने से जो रिजल्ट पूछा गया था वो एक्चुअली रिजल्ट जो आ रहा है देखिए कि V output this is equal to four V input minus of two point eight, ठीक है। सिर्फ आपको क्या करना था कि जो इनपुट सिग्नल था उसमें positive half cycle negative half cycle करके यूज करना था, देन आपका जो आउटपुट रिजल्ट वो आ जाता, ठीक है। नेक्स्ट जो है कि देखिए कि यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, तो इसमें भी बेसिक जो फॉर्मूला होता है उसको लगाना था कि phi equal to integration of B of D S, ये तो क्वेश्चन में गिवन था, और डी एस जो है कि पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे then d phi under d t कर दीजिए, और ये जो फॉर्मूला होता है कि integration of E dot D L equal to minus of del phi under del T, तो ये करने से ये रिजल्ट आ रहा है ई का वैल्यू, एंड देन आपको फोर्स आ जाएगा, force equal to integration of E of D cube and torque, torque equal to R cross F.
तो करने से टॉर्क आ रहा है और टॉर्क जो होता है कि the rate of change of momentum, angular momentum, that is d L under d t. तो यहाँ पे आ जाएगा इंटीग्रेशन करने से एल का वैल्यू, एल का वैल्यू जो है कि alpha R one minus of cos omega T, जो एक्चुअली ऑप्शन, ऑप्शन ए पे था, alpha R one minus cos omega T. Next जो है कि माइकलसन एक्सपेरिमेंट से पूछा गया था, ये भी फार्मूला बेस्ड था। तो ये फाई इक्वल टू होता है टू आर अंडर डी, तो यहाँ पे ए लगाने से क्या होगा कि फाई का वैल्यू आ रहा है और ये क्वेश्चन में पूछा गया था कि डिग्री में क्या होगा, तो इसलिए इसको रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना था। जो रिजल्ट आ रहा है कि zero point six two nine, but nearly about ये क्या होगा कि जीरो पॉइंट सिक्स थ्री, जो ऑप्शन ए पे था। नेक्स्ट जो है कि पार्टिकल फिजिक्स से पूछा गया था, एक एक्स नॉट पार्टिकल एक रिएक्शन गिवन था और इसमें एक्स नॉट जो पार्टिकल है उसका angular momentum and charge conjugation and parity पूछा गया था। तो इसमें क्या है कि ये जो बाकी जो स्पेसिफिक डीके बोला गया था कि जैसे एक्स नॉट से two gamma photon, three pi, two pi, ऐसे ये सारे आप कैलकुलेशन करने से इसमें से आपको क्या होगा कि जे का वैल्यू आ जाएगा। और जे जो होता है एक्चुअली क्या है कि J equal to L plus S, but particle के केस में एल इक्वल टू ज़ीरो होता है। तो इसलिए आपका जो यहाँ पे रिजल्ट होगा कि एस का वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए पहले। तो जो स्पेसिफिक इंटरेक्शन गिवन था उसमें से एस का वैल्यू जो आ रहा है कि ये क्या होगा कि ज़ीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है। तो ये सारे बात है जो बाकी जो इंटरेक्शन गिवन था उसमें से कैलकुलेट करने से एस का वैल्यू जीरो एंड वन आ रहा है, बट मैक्सिमम जो केस में एस का वैल्यू क्या आ रहा है कि ज़ीरो। तो इसलिए एस का वैल्यू ज़ीरो लीजिए या जे का वैल्यू। तो इसलिए दो ऑप्शन तो ऑलरेडी कैंसिल आउट हो गया कि दोनों ऑप्शन में वन था तो वो तो नहीं होगा, दोनों ऑप्शन में ज़ीरो था। बट अभी आपको देखना था कि पैरिटी का वैल्यू क्या होगा। तो पैरिटी जो होता है कि आ, जो है कि न्यूट्रल पार्टिकल के लिए पैरिटी का जो फॉर्म होता है कि p equal to minus one to the power, इसको बोला जाता है कि सेल्फ कॉन्जुगेट पार्टिकल। पैरिटी जो होता है कि minus one to the power S plus L, okay, S plus one. So इसमें देखिए कि एस जो है स्पेसिफिक केस में जीरो एक्स नॉट के लिए, तो क्या है कि नेगेटिव, एंड जो चार्ज होगा, चार्ज जो होता है कि minus one to the power L plus S, L तो जीरो है पार्टिकल के लिए और सेल्फ कॉन्जुगेट पार्टिकल के लिए चार्ज कॉन्जुगेशन जो होता है minus one to the power L plus S. तो एस अभी जीरो है तो zero plus zero that is positive. तो क्या है कि कैसे क्वेश्चन में था कि जे सी पी, तो पहले सी लिखना था, तो सी जो आ रहा है पॉजिटिव एंड पी जो था कि नेगेटिव, तो इसलिए तो जे का वैल्यू जीरो, सी का वैल्यू पॉजिटिव एंड पी का वैल्यू नेगेटिव।
तो देखिए कि ऑप्शन ए एंड बी में ज़ीरो था, बट, अ, पहले जी पहले पॉजिटिव कहाँ पे था कि ऑप्शन बी में था, ठीक है, या सेकंड पे था, क्योंकि यहाँ पे देखिए जे सी बोला गया था, तो जो चार्ज कॉन्जुगेशन आ रहा है वो क्या है कि पॉजिटिव, पैरिटी जो आ रहा है नेगेटिव, तो इसलिए ये ऑप्शन करेक्ट होगा कि ज़ीरो प्लस माइनस। नेक्स्ट देखिए क्या है कि, अ, जो बोला गया था कि एक वन डायमेंशन सिस्टम है तो उसमें एन स्पिन पार्टिकल है, ये कॉन्सेप्चुअल एक क्वेश्चन पूछा गया था, बट, अ, इसमें बोला गया था कि the number of ground state of the system क्या होगा। तो ये स्पेसिफिक एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि देखिए कि नंबर ऑफ ग्राउंड स्टेट जो होता है सिस्टम में, अ, क्यू हो तो क्या होगा कि नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज भी वो उसी, अ, पार्टिकल का जो स्पिन है वही होगा, ठीक है, क्योंकि, अ, क्योंकि जो है कि, अ, this is because, uh, the energy of the system is minimized when all the spins are the same, okay, then there is the possible values for the spins. तो देखिए एक एग्जांपल से इसको और भी, आ, आप लोग यहाँ पे डिस्कस, आ, और भी आसान होगा इसको समझने के लिए कि, आ, कंसिडर करें कि if Q equal to three, तो the three possible ground state at the system are, तो एक होगा कि all spin are in the equal to one, all spin are equal to the two, all spin are equal to the three. तो in general there will be the ground state at the system, uh, one for the each, one for each of the particle value of the spin. So that means यहाँ पे जो क्वेश्चन में गिवन था कि Q जो है वही होगा इस सिस्टम के लिए कि नंबर ऑफ ग्राउंड स्टेट, ठीक है। एक कॉन्सेप्चुअल पूछा गया था, आ, इसको देख लीजिए, तो इस एग्जाम्पल से क्लियर हो गया है शायद, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था कि क्वांटम मैकेनिक्स से पूछा गया था वो है कि एक वन डी पोटेंशियल बॉक्स के लिए जीरो टू ए उसका विड्थ था और बोला गया था x one and x two का एक्सपेक्टेशन वैल्यू क्या होगा। तो ये क्या होता है कि इंटीग्रेशन ऑफ एक्स वन के लिए जो होगा कि psi one x one of psi one d x one और एक बार integration of psi two x two and psi two of d x and x one का जो एक्सपेक्टेशन वैल्यू होगा आ, कि ग्राउंड स्टेट के लिए बोला गया था, आ, तो क्या होगा, तो इसमें एक आएगा कि ए अंडर टू और एक और सेकंड के लिए आएगा ए अंडर टू, तो that means a square under four, ठीक है। तो इसमें जो रिजल्ट आएगा कि one under four of a square. Next देखिए कि, अ, जो है, अ, बोला गया था polarization flip process of the resonant, वो क्या होगा कि एच काट ओमेगा के फॉर्म में। तो इसमें आपको करना था कि जो टॉर्क कैलकुलेशन करना था और इसमें डी ओमेगा, अ, जो है कि d omega equal tau d theta, तो ये सारे करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि ये रिजल्ट आ रहा है और इसमें इसको लिखना था कि एच काट ओमेगा के फॉर्म में, तो जो रिजल्ट आ रहा है two mu b of b one का मॉड वैल्यू जो ऑप्शन, ऑप्शन डी में था।
नेक्स्ट जो है कि एक साउंड से क्वेश्चन पूछा गया था, आ, ये भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था। तो इसका डिस्क्रिप्शन डिस्कशन मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल स्पेसिफिक जो डाटा था उसमें से कर दिया है। तो इसमें जो रिजल्ट आएगा ऑप्शन ए आ रहा है, ठीक है। तो चलिए, तो नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, इसमें भी थोड़ा डाउट आ रहा था स्टूडेंट को, जो है कि इलेक्ट्रिक फील्ड दो गिवन था और मैग्नेटिक फील्ड दो गिवन था। इसमें आपको क्या करना था कि इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐड करने से ई आ जाएगा, ई वन ई टू से, और बी वन बी टू से बी आ जा आ रहा है। और इसमें पॉइंटिंग वेक्टर जो है, ये जो फार्मूला होता है कि E cross B under mu naught, ये कैलकुलेट करने से इसमें थोड़ा डायरेक्शन को आपको अच्छे से देखना था, इस कैलकुलेशन को थोड़ा देख लीजिए तो ये रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो ये एस जो आ रहा है ऐसे आ रहा है, और जो क्वेश्चन में गिवन था कि पॉइंटिंग वेक्टर का जो डायरेक्शन वो कंपेयर करने से बीटा एंड अल्फा का वैल्यू आ रहा है कि एक्चुअली बीटा इक्वल टू आ रहा है minus one and one plus alpha ये जो वैल्यू आ रहा है कि वन, ठीक है। तो देखिए कि one plus alpha equal to तो आप ऐसे लिख सकते हो कि माइनस ऑफ बीटा, क्योंकि यहाँ पे वन आ रहा है तो इसको लिख सकते हो कि माइनस ऑफ बीटा। तो ये लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा तो क्या होगा कि one plus alpha plus beta equal to zero, तो जो ऑप्शन ए पे है, ठीक है, ये एक्चुअली करेक्ट है। इसको चैलेंज करने से कुछ रिजल्ट चेंज नहीं होगा क्योंकि ये करेक्ट है, ठीक है। इसको सॉल्व, इस सॉल्यूशन को थोड़ा अच्छे से एक बार देख कर लेना, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए कि हॉल इफेक्ट से क्वेश्चन पूछा गया था, जो फार्मूला होता है कि हॉल वोल्टेज का, तो वो सारे लिख लीजिए, ठीक है। तो और बी जो है ये एक्चुअली ऐसे B naught of sine of omega T सारे कैलकुलेट करने से जो आ रहा है भी है इसका वैल्यू जो है कि R H of I of B naught of root under of two T, root under of two of D, जो ऑप्शन यहाँ पे actually R H I B option second, sorry this is second. Okay चलिए, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स से पूछा गया था। uh, देखिए कि क्वेश्चन में गिवन था कि एक एनर्जी का वैल्यू और इसको लिखना था कि J of S one S two को, एस वन एस टू को कपलिंग से लिखेंगे तो क्या होगा कि S square minus of S one का square dot of S two का स्क्वायर अंडर टू। तो ये जो रिजल्ट आता है कि एस स्क्वायर का value S of S plus one, S one का square that is S one of S one plus one, S two का वैल्यू जो होता है कि S two of S two plus one, ऐसे करके लिखने से ये रिजल्ट आ रहा है। और एस का जो वैल्यू है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन बोला गया था तो इसलिए sorry this is actually स्पिन कुछ बोला गया था, हाँ इलेक्ट्रॉन बोला गया था, तो इसलिए इसका जो वैल्यू होगा कि वन इधर जीरो। तो ये करने से जो एस रिजल्टेंट जो वन होगा तो दो स्पिन के लिए, तो क्या होगा कि वन के लिए एस वन तो ट्रिपल स्टेट आएगा और S zero that is equal to single state आएगा। तो इसमें दो रिजल्ट आ रहा है और इसमें जो डिजेनरेसी आएगा two S plus one, degeneracy जो होता है कि टू एस प्लस वन तो that is three and two S plus one that is one. तो and S equal to zero के लिए क्या आएगा कि जो जो मल्टीप्लिसिटी आएगा वो क्या है कि डिजेनरेसी वन आएगा। तो ऐसे करके पार्टीशन फंक्शन लिखना था। पार्टीशन फंक्शन जो होता है कि summation over of G I to the power minus of beta E I, तो ये लिखने से आपका जो रिजल्ट आ रहा था तो ये आ रहा है पार्टीशन फंक्शन। और क्वेश्चन में बोला गया था कि फास्ट एक्साइटेड स्टेट, तो फास्ट एक्साइटेड स्टेट जो है वो क्या है कि उसका मल्टीप्लिसिटी जो है कि थ्री एंड जो फॉर्म आ रहा है कि e to the power minus of beta J under four. तो यही प्रोबेबिलिटी पूछा गया था कि फास्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए प्रोबेबिलिटी क्या होगा, तो ये फास्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए फॉर्म है और टोटल जो है कि प्रोबेबिलिटी जो है कि ऐसे आ रहा था, ठीक है। तो ये divided divided by your partition function जो ऑप्शन ऑप्शन बी में था। नेक्स्ट जो है कि रामन इफेक्ट से क्वेश्चन पूछा गया था स्टोक्स लाइन के लिए और जो है कि मॉलिक्यूल के लिए बोला गया था H two and D two molecule के लिए and del nu under del nu का रेशियो क्या होगा। और एनर्जी का जो फार्मूला होता है कि energy is dependency of one under mu, तो ये क्या होगा कि रिवर्स हो जाएगा, ठीक है, कि एच टू के लिए म्यू इधर आएगा और डी टू के लिए म्यू डी टू इधर आएगा। तो और म्यू जो है कि रिड्यूस्ड मास, तो ये क्या होगा कि one under one under two इसके लिए एच टू के लिए, तो क्या आ रहा है कि टू अंडर वन, तो क्या होगा कि रिजल्ट कि टू आएगा इसका रेशियो। क्वेश्चन देखिए कि del nu of H two के लिए and del nu of D two के लिए, तो क्या होगा कि टू आएगा। मॉलिक्यूल बोला गया था, इसमें देखिए कि मॉलिक्यूल बोला गया था, ये जो है कि मॉलिक्यूल बोला गया था। नेक्स्ट जो है कि रोटेशन मैट्रिक्स से एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो उसमें क्या है कि एक स्पेसिफिक मैट्रिक्स गिवन था और बोला गया था कि एंगल ऑफ रोटेशन क्या होगा एंड उसका जो आ, जो है कि बी का कॉरस्पॉन्डिंग जो मैट्रिक्स है वो क्या होगा। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करना था, एक गिवन था और एनी आर्बिट्रेरी रोटेशन मैट्रिक्स के लिए जो ट्रेस होता है, ये स्पेसिफिक जो फार्मूला होता है इसको लगाना था कि trace for the any rotation matrix that is equal to one plus two cos theta. तो इसमें से आपको थीटा का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और ट्रेस जो है ये क्या है कि प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट जो है इसको ऐड कर दीजिए, तो ये ट्रेस जो आ रहा है गिवन मैट्रिक्स के लिए माइनस वन। तो देखिए कि कॉस थीटा इक्वल टू यहाँ से लिख सकते हो कि trace minus of one under two, तो theta equal to cos inverse of a result आ रहा है कि cos inverse of minus one, तो that is theta equal to pi. तो ये जो एंगल ऑफ रोटेशन है वो क्या है कि पाई। तो आपको याद रखना था कि जो है कि ट्रेस क्या होता है एनी आर्बिट्ररी रोटेशन मैट्रिक्स के लिए। तो क्या है थीटा इक्वल टू पाई, तो that means option three and four का पॉसिबिलिटी है, ऑप्शन वन एंड टू तो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जो एंगुलर रोटेशन है pi under two pi under two, ये दो ऑप्शन ऑलरेडी कैंसिल आउट हो रहा है। तो फिर देखना था कि यहाँ पे जो और एक पूछा गया था कि वेक्टर क्या होगा, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए कि आइगन वेक्टर का जो प्रॉपर्टी होता है कि R minus of I of x equal to zero, कोई भी मैट्रिक्स हो A minus of I of x equal to zero, और यहाँ पे आर यूज किया गया है क्योंकि आर मैट्रिक्स के लिए बोला गया था, तो ये जो मैट्रिक्स गिवन था और इसमें से ये जो आपने कंसिडर कर लीजिए कि इसमें जो आइगन वेक्टर है एक्स वाई जेड, तो ये सारे कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है कि x equal to zero and y and z के फॉर्म ऐसे एक रिलेशन आ रहा है। तो आपको क्या करना था कि y equal to k consider करिए, तो देन जेड इक्वल टू क्या आ रहा है कि root under two of k, then x equal to zero k and root two of k, तो ये आ रहा है। बट आपको क्वेश्चन में देखिए कि जो ऑप्शन बोला गया था उसमें जो रिजल्ट में नॉर्मलाइज करके बोला गया था, तो इसमें क्या करना था आपको नॉर्मलाइजेशन कंडीशन लगाना था, जो है कि आइगन वेक्टर एक्स जो नॉर्मलाइजेशन कंडीशन होता है x dagger of x equal to one, तो उसमें से के का वैल्यू आ रहा है कि वन अंडर रूट थ्री, तो दैट मीन्स एक्स का वैल्यू जो है कि zero one under root three root under two under three, ठीक है। तो जो ऑप्शन ऑप्शन जो है ऑप्शन फोर में था, ठीक है, angle rotation pi and vector जो है कि zero one under root three root under of two under three. तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए कि जो है कि स्पेसिफिक कुछ अनस्टेबल न्यूक्ली था और उसमें से कुछ डिफरेंस बोला गया था और एनर्जी डिफरेंस वो गिवन था। तो उसमें क्या करना था, आपको एक एक ऑप्शन को देखना था कि जो पहला पहला देखिए कि ऑप्शन चेक करने से क्या आ रहा है कि स्पेसिफिक जो है कि इसमें से एमिट होगा कि पहला क्वेश्चन में, पहला ऑप्शन में क्या बोला गया है कि एक बीटा डीके हो रहा है to the two plus state to this, okay, तो यहाँ से बीटा डीके हो रहा है, तो इसमें से क्यू वैल्यू कैलकुलेट करने से जो रिजल्ट आ रहा है क्यू वैल्यू का वो क्या है कि जो क्वेश्चन में जो एनर्जी का वैल्यू गिवन है डिफरेंस वो उसमें से बहुत ही कम है, क्योंकि यहाँ पे देखिए कि zero point four seven three mega electron volt ये मैच नहीं कर रहा है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. तो क्वेश्चन में जो एनर्जी गिवन था कि देखिए कि four one five zero four point four kilo electron volt, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। तो सेकंड ऑप्शन में देखिए कि an electron capture to the two plus state of the argon forty, तो ये रिएक्शन आपको लिखना है। तो इसमें से जो क्यू वैल्यू का रिजल्ट आ रहा है ये है कि one four nine five kilo electron volt. ये एक्चुअली जो एनर्जी का जो रेंज था इसमें देखिए कि नियरली इक्वल है, तो ये मैच कर रहा है, तो ऑप्शन इसका जो है कि ऑप्शन टू इसका इसलिए करेक्ट होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन चेक करना था कि स्पेसिफिक एक एक ऑप्शन को कंसिडर करके जो रिएक्शन था उसको लिखना था, देन क्यू वैल्यू कैलकुलेट करने से जो एनर्जी का वैल्यू गिवन था उसमें कंपेयर करने से करेक्ट ऑप्शन आ जाता, ठीक है। तो जो यहाँ पे ऑप्शन सेकंड पे ये आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे करके टोटल जो जितने सारे क्वेश्चन फिजिक्स में आया था तो इस लेक्चर में डिस्कस किया। तो इसमें भी कुछ डाउट या आपको लग रहा है कि कोई क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम है या आपका कोई सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना। तो अभी इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पे।